साथियों, सुप्रभात। मैं Dr Suresh Pandey साइकिलिंग के साथ सकारात्मक चर्चा में आज हम चर्चा करेंगे एक ऐसे नियम के बारे में जो जीवन की प्रतिकूलताओं को, जीवन की कठिनाइयों को बदल कर एक अच्छी आदतों को बनाने में आपकी सहायता कर सकता है। साथियों, इस नियम का नाम है The Five Second Rule. साथियों, पिछले दिनों मैंने मेल रॉबिन्स नामक सुप्रसिद्ध अमेरिकन ऑथर द्वारा लिखित international best selling book The Five Second Rule पढ़ी और इस पुस्तक में मेल रॉबिन्स की संघर्ष की कहानी लिखी हुई है। इस पुस्तक में मेल रॉबिन्स नामक लेखिका ने सभी पाठकों के साथ अपने जीवन की संस्मरण साझा किए हैं। उन्होंने लिखा है कि किस प्रकार से जीवन के आरंभिक दौर में वे एक माँ की भूमिका, एक पत्नी की भूमिका अच्छी प्रकार से निभा नहीं पा रही थी। उनके पति के द्वारा चलाया गया रेस्टोरेंट का बिजनेस पूरी तरह से ठप होने के कगार पर था और इन सब परेशानियों, प्रतिकूलताओं, चुनौतियों के बीच उनको शराब की गहरी लत लग चुकी थी। मेल रॉबिन्स आगे लिखती हैं, जीवन के इसी अंधकारमय भरे दौर के दौरान उन्होंने एक दिन रात को टीवी देखते समय नासा द्वारा अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किए जा रहे उपग्रह का समाचार देखा और उन्होंने देखा कि किस प्रकार उपग्रह का प्रक्षेपण करते समय काउंटडाउन शुरू होती है, five four three two one, और उसके बाद उपग्रह को छोड़ दिया जाता है, चाहे कुछ भी हो, उपग्रह को छोड़ दिया जाता है। यह विचार उनके दिमाग में कौंध गया, उनके दिमाग की बत्ती जल गई और उन्होंने इसके बारे में सोचा और धीरे-धीरे The Five Second Rule को, इस नियम को अपने जीवन में उतारा और उसके बाद The Five Second Rule नामक यह इंटरनेशनली बेस्ट सेलिंग बुक लिखी, जिसका अनुवाद विश्व की अनेकों भाषाओं में हो चुका है। साथियों, Five Second Rule के अनुसार आप किसी भी कार्य को अब तक टालते चले जा रहे हैं तो इसको टालम टोल करना बंद करें। जिस प्रकार से एक छोटा सा एग्जाम्पल है, हम में से अधिकांश व्यक्ति सुबह उठना चाहते हैं लेकिन उठ नहीं पाते, क्योंकि हम अलार्म लगाते हैं लेकिन स्नूज का बटन दबाकर दोबारा सो जाते हैं। यदि आप सुबह उठने का संकल्प लेते हैं तो Five Second Rule को का पालन करें। जैसे ही अलार्म बजे, पाँच, चार, तीन, दो, एक काउंट करें और तुरंत बिस्तर से उठकर खड़े हो जाएं। यदि आप जीवन में पब्लिक स्पीकर बनना चाहते हैं, अपनी किसी प्रतिभा को, चाहे वो भाषण देने की कला हो, चाहे वो लिखने की कला हो, चाहे वो संगीत की कला हो, को निखारना चाहते हैं, लेकिन आपका हेजिटेशन, हिचक, प्रोक्रेस्टिनेशन यानी कि आलस आपकी इस हॉबी को बनने नहीं दे रहा है, आप टालम टोल करते जा रहे हैं, आप कल पर टाल रहे हैं, तो रुकें, सोचें, Five Second Rule को अप्लाई करें, पाँच, चार, तीन, दो, एक काउंट करें और तुरंत उस कार्य को करने की रूपरेखा बनाएं, उस कार्य को कर डालें जिसको आप करना चाहते हैं। साथियों, Five Second Rule का पालन कर हम जीवन को बदल सकते हैं, हम जीवन में ऐसे अनेकानेक परिवर्तन ला सकते हैं जिसकी हमने कल्पना भी नहीं की थी। साथियों, आइए हम मेल रॉबिन्स द्वारा दिए गए Five Second Rule का पालन कर ज़िंदगी में अच्छी आदतों का निर्माण करें और जीवन को अपने तरीके से जीते हुए इस विश्व वसुधा को समुन्नत बनाने में अपना अपना सहयोग देते चलें। धन्यवाद, नमस्कार। Dr Suresh Pandey, SuVi Eye Institute, Kota.